हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए ghevar की एक आसान सी रेसिपी लेकर आई हूँ, जिससे आप ghevar मिनटों में बना सकते हैं। इसमें आपको हलवाइयों जैसे बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि हम ghevar का बैटर मिक्सी में बनाएँगे। तो चलिए इस आसान सी रेसिपी को फटाफट से बनाते हैं। ghevar बनाने के लिए यहाँ मैंने एक मिक्सी का जार ले लिया है, उसमें मैंने तीन चम्मच मेल्टेड घी डाला है। यहाँ मैं दो ghevar बनाने वाली हूँ, तो यहाँ सभी सामग्री मैं आपको उसी के हिसाब से बताऊँगी। अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो आप चीज़ों को बढ़ा भी सकते हैं। घी डालने के बाद अब हम इसमें डालेंगे चार पांच आइस क्यूब्स। नॉर्मल जो ghevar बनाया जाता है, हलवाइयों के द्वारा जो ghevar बनाया जाता है, उसमें उन लोग एक बाउल में घी लेकर उसमें आइस क्यूब डालकर हाथ से कई घंटों तक फेंटते रहते हैं। तो हमें इतनी मेहनत नहीं करना है, हम इसे मिक्सर ग्राइंडर में मिनटों में बनाकर तैयार करेंगे। अब हम इसे एक एक सेकंड के लिए दो से तीन बार मिक्सर ग्राइंडर में चला लेंगे और देखिए यह कितने अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। इसके बाद हमें इसी जार में आधा कप मिल्क डाल के इसको दो तीन बार और मिक्सी में चला लेना है दो मिनट के लिए। इससे मिल्क और घी एक में अच्छे से मेल्ट हो जाएगा और इसकी एक प्यूरी बन जाएगी। देखिए यह मिल्क और घी की प्यूरी बनकर तैयार है। अब हम यहाँ पर डालेंगे मैदा। तो मैं यहाँ दो ghevar बनाने वाली हूँ, इसके लिए मैं तीन चम्मच मैदा यूज़ कर रही हूँ। अगर आपको ज़्यादा बनाना है तो आप सभी चीज़ों की क्वांटिटी डबल कर दीजिए, बस माप का ध्यान रखिएगा। इसके बाद मैं इसमें आधा कप पानी डाल रही हूँ और इसमें एक और मुख्य सामग्री जाएगी जो हलवाई लोग अक्सर ghevar में डालते ही हैं, इससे इसका टेस्ट बहुत बढ़ जाता है। यहाँ हमें आधा छोटी चम्मच बेसन डालना है, इससे ghevar का टेस्ट बहुत अच्छा हो जाएगा। अब हमें इसे मिक्सर ग्राइंडर में दो तीन बार दो तीन मिनट के लिए अच्छे से चला लेना है और फिर हम इसे चेक कर लेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं यह मिश्रण अच्छे से पिसकर तैयार है, लेकिन अभी भी इसमें कुछ दाने दाने जैसा है, तो अभी हमें इसको फिर से एक बार पीस लेना है। याद रखें हमें इस मिश्रण को तब तक पीसना है जब तक ये एकदम सॉफ्ट हो जाए और इसमें बिल्कुल भी दाने नहीं रहना चाहिए। यहाँ ये मिश्रण पिसकर तैयार है। मैंने इसे दो से तीन मिनट तक कंटिन्यू पीसा था, जिससे यह एकदम सॉफ्ट हो गया है। इसके बाद हमें एक बाउल में एकदम ठंडा पानी ले लेना है और उसमें फिर दूसरा बाउल रख के यह मिश्रण डाल देना है। हम इस मिश्रण को ठंडे पानी में रखेंगे ताकि ये गर्म ना हो, क्योंकि हमें ghevar बनाने में थोड़ा टाइम लगेगा और ये ठंडा ही रहता है तो इसका ghevar बहुत अच्छा बनकर तैयार होता है। आप देख सकते हैं यह मिश्रण कितना सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है और एकदम रनी वाटर जैसा बनकर तैयार हुआ है। इतना ही पतला बनना चाहिए मिश्रण, गाढ़े मिश्रण से ghevar उतना अच्छा नहीं बनता है।
तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ हम बिना मोल्ड के ghevar कैसे बनाएंगे। बिना मोल्ड के ghevar बनाने के लिए आपको इस तरह का बर्तन ले लेना है। हमारे घर में इस तरह का बर्तन होता ही है। और इसमें आपको नीचे के तले तक ही गैस ऑन रखनी है, गैस की लौ ऊपर तक नहीं आना चाहिए। यहाँ मैंने पतीली में आधा पतीला ऑयल डाल लिया है, आप चाहे तो इसे घी में भी बना सकते हैं। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद उसी चम्मच से हमें इसमें थोड़ा-थोड़ा बैटर डालते जाना है। बैटर डालने के लिए आपको अलग से कोई भी बर्तन या बोतल का यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। इसी चम्मच से यह बहुत अच्छे से बनकर तैयार हो जाता है। इसमें हम थोड़ा-थोड़ा बैटर एक दो बार डाल देंगे और इसे तब तक सिकने देंगे जब तक इसमें बुलबुले आना कम ना हो जाए। और ऐसे ही करके हम बार-बार थोड़ा-थोड़ा बैटर डालते रहेंगे। याद रखें, ghevar में जो होल किया जाता है वो हमें पहली ही बार में नहीं करना है। आराम से जब यह दो तीन बार बैटर डालने के बाद बैटर सिक कर तैयार हो जाएगा, इसमें बीच में अपने आप थोड़ा सा होल बन जाता है, उसी में हमें थोड़ा-थोड़ा बैटर ऐसे डालते रहना है। और जब ghevar थोड़ा सा मोटा बनकर तैयार हो जाएगा फिर हम इसमें थोड़ा सा होल कर देंगे। इसके लिए आप किसी भी बेलन या किसी भी करची किसी का भी यूज़ करके बीच में ऐसा थोड़ा सा चला देंगे, इससे इसका होल अच्छे से हो जाएगा। होल कर लेने के बाद हमें ghevar के बैटर को उसी होल में थोड़ा-थोड़ा करके रुक रुक कर डालते जाना है। यहाँ पर मैंने कम से कम पंद्रह से सत्रह बार इस बैटर को डाल के ghevar तैयार किया है। इससे ज़्यादा मोटा ghevar बनकर तैयार नहीं होगा। आपको जितना मोटा और जितना बड़ा ghevar बनाना है आप उस हिसाब से पतीला ले सकते हैं, उस हिसाब से ऑयल लेकर ज़्यादा बैटर डालकर ज़्यादा बड़ा ghevar भी बना सकते हैं। आप ghevar कढ़ाई में भी बना सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ghevar अच्छे से गोल्डन हो गया है। इस टाइम पे हमको पतीले को पकड़ के नाइफ से ghevar को डीमोल्ड कर लेना है हल्के हल्के हाथों से, क्योंकि हमने यहाँ किसी मोल्ड में नहीं बनाया है इसलिए यह चिपक गया है। अगर हम कढ़ाई में रख के किसी मोल्ड में बनाते हैं तो वहाँ ghevar अपने आप निकल जाता है। यहाँ भी हमें हल्के हाथों से नाइफ से निकाल लेना है और इसको दो मिनट के लिए और कुक होने के लिए छोड़ देना है। अब आप देख सकते हैं ये एकदम अच्छे से कुक हो गया है। इसे हम निकाल लेंगे और किसी अलग बर्तन में रख लेंगे और इसका ऑयल रिलीज़ होने के लिए छोड़ देंगे, जिससे इसका सारा ऑयल अलग हो जाएगा।
यहाँ पर आप चाहे तो ghevar को किसी जालीदार बर्तन में भी रख सकते हैं, लेकिन ऐसे सिंपल प्लेट में रखने पर भी इसका ऑयल अच्छे से निकल जाता है।
इसे हम साइड में रख देंगे। अब हम उसी ऑयल में फिर से बचे हुए बैटर का ghevar बना लेंगे। यहाँ पर ऑयल थोड़ा सा कम हो गया था तो मैंने ऑयल फिर से और डाल लिया है और अच्छे से गर्म हो जाने दिया है। अब हमें फिर से थोड़ा-थोड़ा बैटर डालते जाना है और इसी प्रोसेस से हमें फिर से दूसरा ghevar बनाकर तैयार कर लेना है।
फ्रेंड्स, घेवर बनाने का प्रोसेस देखने में ही कठिन लगता है, बाकी इसे बनाना बहुत आसान है। तो आप एक बार ज़रूर इसे बनाकर ट्राई करें। आपको घर का बना हुआ घेवर बाज़ार से लाए हुए घेवर से ज़्यादा पसंद आएगा। और अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर कर प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। यहाँ पर मैंने घेवर में फिर से छः से सात बार बैटर डाल दिया है। अब मैं इसमें थोड़ा सा होल कर दूँगी और ऐसे ही पंद्रह से अठारह बार इसमें बैटर डाल के दूसरा घेवर तैयार कर लूँगी।
यहाँ पर आप देख सकते हैं दूसरा घेवर भी हमारा बनकर तैयार है और इसका कलर भी कितना अच्छा गोल्डन हो गया है। यहाँ भी हम इसे नाइफ से डीमोल्ड कर लेंगे और निकाल लेंगे। अब हम इसे रख देते हैं साइड में और चलते हैं घेवर के लिए रबड़ी बनाने की प्रोसेस में। इसके लिए मैंने गैस पर एक कढ़ाई रखकर उसमें आधा लीटर फुल क्रीम मिल्क लिया है। आप चाहें तो कोई भी मिल्क ले सकते हैं, लेकिन फुल क्रीम मिल्क से रबड़ी बहुत जल्दी और बहुत अच्छी रबड़ी बनकर तैयार होती है। इसके बाद हमें गैस ऑन करके मिल्क को कंटिन्यू चलाते रहना है, जिससे यह तले में चिपके ना।
यहाँ रबड़ी बनने में कम से कम 10 से 15 मिनट लग जाएगा। तो अगर आप चाहें तो इसमें इंस्टेंट रबड़ी बनाने के लिए मिल्क पाउडर या कस्टर्ड पाउडर भी डाल सकते हैं। यहाँ मैं सिर्फ मिल्क का यूज़ करके रबड़ी बना रही हूँ। यहाँ आप देख सकते हैं मिल्क को कंटिन्यू 15 मिनट चलाने के बाद रबड़ी बनकर तैयार है। यहाँ आप चाहे तो मिठास के लिए इसमें एक छोटी चम्मच शुगर भी ऐड कर सकते हैं। मैं इसे बिना शुगर के ही बना रही हूँ। शुगर ऐड करने से इसमें अच्छी मिठास आ जाती है। तो अब इसको रखते हैं साइड में और चलिए फटाफट से घेवर के लिए चाशनी बना लेते हैं। चाशनी बनाने के लिए मैंने लिया है एक कटोरी शुगर। गैस पर एक पतीला रखेंगे, उसमें एक कटोरी शुगर और आधा कटोरी पानी डालकर गैस ऑन करके शुगर अच्छे से मेल्ट हो जाने देंगे। यहाँ हम शुगर और पानी को एक चम्मच की सहायता से मिक्स कर देंगे और इसे दो दो मिनट में बीच में चलाते भी रहेंगे और अच्छे से शुगर मेल्ट होते तक पका लेंगे। यहाँ हमें घेवर के लिए एक तार या दो तार की चाशनी नहीं बनानी है, हल्की सी चिपचिपी चाशनी बनानी है। यहाँ पर मैं इसमें एक लौंग और एक इलायची भी डाल रही हूँ। आपको अगर इसका टेस्ट पसंद है तो आप डाल सकते हैं। और अब यहाँ हम इसे तीन से चार मिनट के लिए अच्छे से उबाल लेंगे। चार मिनट बाद आप देख सकते हैं शुगर अच्छे से मेल्ट हो गई है और यह हल्की चिपचिपी भी हो गई है। चाशनी हमें ऐसी ही बनाना है, इसे ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप इसके लिए एक तार की चाशनी भी बना सकते हैं। अब यहाँ चाशनी बनकर तैयार है। अब हम इसे गैस बंद करके रूम टेम्परेचर पे आने तक छोड़ देंगे। इसे हमें रूम टेम्परेचर पे आने के बाद ही घेवर में डालना है। अगर हम गरम-गरम डाल देंगे तो घेवर सौगी हो जाएगा। तो चलिए अब हम घेवर की डेकोरेशन कर लेते हैं। यहाँ पर चाशनी अच्छे से ठंडी हो गई है। यहाँ मैं घेवर को डायरेक्ट पतीले में डालकर ही चाशनी में कोट कर ले रही हूँ। कई लोग ऊपर से घेवर में चाशनी डाल के कोट करते हैं, आप जैसा चाहे इसे वैसे कोट कर सकते हैं। इसे हमें एक मिनट के लिए ही हल्का सा कोट करना है और चाशनी से बाहर निकाल लेना है।
अब हम चाशनी में कोट किए हुए घेवर के ऊपर रबड़ी लगा देंगे। कुछ लोग इसे बिना रबड़ी के भी खाना पसंद करते हैं, ऐसे ही चाशनी में डालकर। आप अपने टेस्ट के अनुसार कैसे भी इसे ट्राई कर सकते हैं। मुझे यहाँ मलाईदार घेवर ही पसंद है, इसलिए मैं इसमें रबड़ी का यूज़ कर रही हूँ। रबड़ी अच्छे से लगाने के बाद हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स की डेकोरेशन कर लेंगे।
यहाँ मैं बादाम, पीएल सीड्स और थोड़े से पिस्ता का यूज़ कर रही हूँ। आप अपने पसंद के ड्राई फ्रूट्स से इसे डेकोरेट कीजिए। राजस्थान में तो इस पर सूखी गुलाब की पंखुड़ियाँ भी लगाई जाती है। अब यहाँ हमारा घेवर बनकर एकदम तैयार है। आप देख सकते हैं यह कितना ब्यूटीफुल दिख रहा है।
और यह खाने में बहुत ही टेस्टी होता है, तो इसे बनाएं और एंजॉय करें। और अगर वीडियो पसंद आए तो कमेंट में ज़रूर बताएं। Thanks for watching, bye bye.